नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। देखिए, plastic पर एक बड़ा कदम जो है भारत सरकार ने उठाया है और यहाँ पर सिंगल यूज जो plastic है वो 1 जुलाई से पहले पहले बैन कर दिए जाएंगे। मतलब 1 जुलाई से कंप्लीटली single use plastic जो होते हैं, जैसे चम्मच हुई, स्ट्रॉ हुई, ये सब जो कुछ plastic के छोटे-छोटे जो सिंगल यूज जिनका हम करते हैं वो सब 1 जुलाई से प्रतिबंधित हो जाएंगे भारत में, ऐसा भारत सरकार ने फैसला लिया है। और इसकी वजह से Amul, PepsiCo, पार्ले, डाबर जैसी जो बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं वो विरोध इस पूरे फैसले का जो है वो कर रही है। यहाँ पर आप आर्टिकल भी देख सकते हैं, Indian government ban use of single use plastic from July. और मैन्युफैक्चरर्स जो है यहाँ पर पूरी तरीके से अनहैप्पी है। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, इंडिया की जो बिगेस्ट डेयरी ग्रुप है वो इंडियन गवर्नमेंट के सामने अर्ज भी कर रही है कि इस फैसले को डिले कर दिया जाए। जैसे Amul, पार्ले अर्ग और उसके अलावा बहुत से, जैसे पेप्सी भी इसमें शामिल है, डाबर भी इसमें शामिल है। और इतना ही नहीं, जो CAIT ग्रुप है, जैसे जिसको हम बोलते हैं confederation of all India traders, जो काफ़ी बड़ा ग्रुप होता है, इसने भी अर्ज किया है कि गवर्नमेंट को ये जो single use plastic को बैन कर दिया गया है, इस फैसले को एक्सटेंड कर दिया जाए एक साल के लिए। और Amul और ये सब जो कंपनियां हैं वो इसलिए अर्ज कर रही है ताकि एक ईयर के अंदर ये जो पेपर स्ट्रॉ के जो प्लांट्स हैं वो स्थापित कर दिए जाएं, जो अल्टरनेटिव मिल सके हमें ये जो plastic स्ट्रॉ है उनका। तो ये सब न्यूज़ हमारे सामने है, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। इसे प्रेजेंट करता हूं मैं, मेरा नाम है Sourabh Swami. काफ़ी अच्छे से और सिंपल तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे कि इंडियन गवर्नमेंट ने यह फैसला क्यों लिया है। देखिए, अभी के न्यूज़ जो है हमारे सामने वो ये है कि 1 जुलाई से आपके जो जूस पीने का जो तरीका है वो बदल सकता है। मतलब जूस के टेट्रा पैक के साथ में अब जो हमें स्ट्रॉ मिलती है वो शायद अब नहीं मिलेगी 1 जुलाई से। और देखिए, देश में single use plastic जो है उस पर 1 जुलाई से पाबंदी लगने जा रही है। इसमें plastic स्ट्रॉ भी शामिल है। और देखिए, कई देसी विदेशी बेवरेजेस जो कंपनियां हैं, इन्होंने plastic स्ट्रॉ को इसमें छूट देने की मांग की थी, लेकिन सरकार ने इसे ठुकरा दिया। और इन कंपनियों ने अब जो गुहार लगाई है वो डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में लगाई है। पीएमओ के अंदर जो लेटर है वो लिखा गया है कंपनीज के द्वारा। और कई ग्रुप्स जो है कंपनियों के वो भी इस तरह का आप काम कर रहे हैं कि वो भी डायरेक्टली पीएमओ को अर्ज कर रहे हैं कि इसके ऊपर थोड़ा सा या तो अमेजमेंट किया जाए या इसको डिले कर दिया जाए। और देखिए, पीएमओ को लिखे पत्र में इन कंपनियों ने कहा है कि plastic स्ट्रॉ पर बैन से महंगाई की मार झेल रहे ग्राहकों की मुश्किलें और भी ज़्यादा बढ़ सकती हैं और साथ ही कारोबार कारोबार को आसानी आसान बनाने की जो सरकार की नीति है उस पर भी असर पड़ेगा। और इन कंपनियों ने plastic स्ट्रॉ का जो अल्टरनेटिव है अपनाने के लिए सरकार से समय मांगा है। भाई, plastic जो स्ट्रॉ है उसका अल्टरनेटिव तो हमारे पास में है, लेकिन उसे स्थापित करने के लिए आ, हमारे पास में समय तो होना ही चाहिए कि हम पेपर स्ट्रॉ के प्लांट्स जो स्थापित कर चुके। अब देखिए, आप ये सोच रहे होंगे कि सरकार ने ये फैसला शायद एकदम से लिया होगा जिससे इन कंपनियों को समय नहीं मिला। देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इनको पूरा समय दिया गया था, लेकिन कंपनियों ने इस चीज़ को नेगलेक्ट किया। अब सरकार ने इसके ऊपर काफ़ी कठोर जो कदम है वो उठाया है। और वैसे भी plastic की इस जो इसका गवर्नमेंट का एंड ऑफ इंडिया का जो रुख है इस plastic ban को लेकर, वो इस बार हमें सबसे ज़्यादा कठोर जो है वो देखने को मिल रहा है इस पर्टिकुलर विषय के लिए। और देखिए, इन कंपनियों का जो लॉबी ग्रुप है उसका एक नाम है जिसका नाम है Action Alliance for Recycling Beverages Cartons, जिसे AARC कहा जाता है। इसने भी पीएमओ को एक चिट्ठी में ये कहा है कि विकल्प के बिना इस तरह के कदम उठाने से इंडस्ट्री को पाँच से छः हज़ार करोड़ रुपए का जो लॉस है वो झेलना पड़ सकता है, नुकसान होगा कंपनियों का। और इस अलायंस में देखिए Parle Agro, Coca Cola, Parag, Dabur, Kevin Care समेत पंद्रह से अधिक कंपनियां हैं। Amul भी इसमें शामिल है, क्योंकि Amul की भी कुछ चीज़ें ऐसी आती है जिनमें टेट्रा पैक आता है और उसके साथ में स्ट्रॉ जो है वो अटैच होती है। और साथ ही ये जो ये जो ग्रुप है इसमें और भी बड़ी कंपनियां हमें देखने को मिली है। तो एक तरीके से यदि सरकार इस तरह का जो कदम एकदम से उठाती है तो AARC का ये कहना है कि इससे इंडस्ट्री को पाँच से छः हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान भी होगा और आम आदमी को भी इसकी मार झेलनी पड़ेगी थोड़ी सी महंगाई के इस ज़माने में। अब देखिए, plastic स्ट्रॉ का ये जो पूरा टॉपिक है उसे समझना ज़रूरी है। देखिए, देश में जूस और डेयरी प्रोडक्ट्स के छोटे पैक्स के साथ में स्ट्रॉ लगी हुई होती है, अटैच होती है। हम एक होल करके उस जूस को, उस लिक्विड को स्ट्रॉ के साथ में पीते हैं। अब भारत में इनकी सालाना जो बिक्री है वो लगभग 79 करोड़ डॉलर की है, उन्यासी करोड़ डॉलर की है कम से कम। और देश में हर साल छः अरब छोटे टेट्रा पैक जो है वो बेचे जाते हैं। और पाँच रुपये से लेकर तीस रुपये तक की कीमत वाले ये जो जूस हैं और ये जो जूस हैं, ये डेयरी प्रोडक्ट्स जो हैं काफ़ी ज़्यादा इंडिया में स्पेसिफिकली लोकप्रिय भी है। जैसे पेप्सी का पेप्सी का जो ट्रोपिकाना है और डाबर डाबर का जो रियल जूस है, कोका कोला का जो माज़ा है और पार्ले एग्रो की जो फ्रूटी हम पीते आ रहे हैं, ये सब चीज़ें हमारे इंडिया में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और इनका एक अलग से हमारे सोसाइटी में महत्व भी है कि जो छोटे बच्चे हैं वो काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं स्ट्रॉ के साथ में इन सब ये जो लिक्विड आते हैं, जूस आते हैं, इनको पीना। अब देखिए, एक बार इस्तेमाल होने वाले plastic से, मतलब ये जो स्ट्रॉ है उसे हम एक बार यूज़ कर लेते हैं, फिर उसे हम गार्बेज में फेंक देते हैं। तो एक बार इस्तेमाल होने वाले plastic यानी single use plastic को पर्यावरण के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल माना गया है, बेहद हानिकारक माना गया है। ये इको फ्रेंडली नहीं होती है और plastic लंबे समय तक ज़मीन में ही रहता है और कहीं ना कहीं सोइल को इफेक्ट करता है और ये जो plastic के उत्पाद हैं ये लंबे समय तक पर्यावरण को नुकसान जो है वो पहुंचाते रहते हैं। इसी वजह से सरकार ने इन पर बैन लगाने की जो तैयारी है वो कर ली है। तो ये plastic की बात हुई। और देखिए AARC जो है, आर्क जो है, जो ग्रुप है, उसका ये भी कहना है कि plastic स्ट्रॉ पर बैन से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर भी काफ़ी ज़्यादा असर पड़ेगा और इंडस्ट्री को plastic स्ट्रॉ का विकल्प अपनाने के लिए कम से कम एक साल की समय की जो है वो ज़रूरत है। यहाँ पर टाइम जो है वो भी मांगा जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से और इसमें एक साल की बात नहीं है, इसमें ऐसा कहा भी जा रहा है कि इसमें एक साल नहीं तो दो या तीन साल भी लग सकते हैं पेपर स्ट्रॉ के जो प्लांट है उसे स्थापित करने में या फिर इसका कोई और अल्टरनेटिव खोजने में। इसका बेस्ट जो अल्टरनेटिव है जो plastic स्ट्रॉ है उसका ये है कि पेपर स्ट्रॉ का जो यूज़ है वो किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा। अब देखिए सरकार ने ये कोई फैसला जो है वो एकदम से नहीं लिया है, आपको ये ज़रूर ध्यान रखना होगा। सरकार ने पिछले साल अगस्त में एक नोटिफिकेशन निकाला था और इन कंपनियों के कार्यालय में भी वो नोटिफिकेशन पहुंचा था जिसमें ये कहा गया था कि जल्द ही इसके ऊपर काम किया जा सकता है कि सिंगल यूज plastic जो है उसे बैन कर दिया जाए, इसलिए आप अपने अल्टरनेटिव जो है वो खोजना शुरू कर दीजिए। लेकिन इनके लेकिन सरकार के इस फैसले पर इन कंपनियों ने कोई ख़ास ध्यान जो है वो नहीं दिया। और ये जो बात सरकार ने कही थी उसके बाद दिसंबर में इस बारे में फाइनल नोटिफिकेशन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इंडिया की तरफ से इन कंपनियों के पास में जारी हुआ था और इंडस्ट्री को बदलाव के लिए छः महीने का समय जो है वो दिया गया था। भाई दिसंबर तक आपका फाइनल नोटिफिकेशन है और आप छः महीने तक मतलब तीस जून तक आप इसका कोई अल्टरनेटिव या तो खोजिए या फिर इसके ऊपर काम कीजिए। और दिसंबर से पहले भी अगस्त में ये जो नोटिफिकेशन है सिंगल यूज plastic के बैन को लेकर वो इन कंपनियों तक मिल चुका था, लेकिन इसके ऊपर कोई काम हुआ नहीं और अब सरकार ने इसके ऊपर कठोर कदम उठाने का फैसला जो है वो कर लिया है। अब देखिए पेपर स्ट्रॉ की बात हम कर रहे हैं तो AARC के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं प्रवीण अग्रवाल, इन्होंने इकोनॉमिक टाइम्स से ये कहा कि पेपर स्ट्रॉ आयात करने से कंपनियों की लागत जो है वो बढ़ जाएगी और उन्हें अपने सस्ते लोकप्रिय पैक की कीमत बढ़ानी पड़ेगी। मतलब जो पैकेट आपको दस रुपये का मिल रहा है वो पैकेट आपको हो सकता है अगर पेपर स्ट्रॉ के साथ मिले तो वो तीस से पैंतीस या चालीस रुपये तक का मिले। और plastic स्ट्रॉ पर बैन लगा तो कंपनियां जो है सीधे तौर पर दस रुपये में ये जो माजा फ्रूटी हम पीते हैं ये कंपनियां नहीं बेच पाएगी। इन्हें डायरेक्टली ये स्टेटमेंट दिया है क्योंकि इससे उनकी कीमत बढ़ेगी, क्योंकि जो plastic स्ट्रॉ की जगह जो पेपर स्ट्रॉ आएगा वो इको फ्रेंडली होगा, उसमें जो कागज़ यूज किया जाएगा वो अच्छा कागज़ यूज किया जाएगा और ये पर्यावरण को नुकसान भी पहुंचाएगा नहीं। तो ये सब चीज़ें हैं, तो इसकी जो जो रेट होगी वो भी काफ़ी ज़्यादा महंगी होगी और महंगाई की मार से झेल रहे लोगों के लिए काफ़ी मुश्किलें बढ़ सकती हैं।
और AARC की दलील ये भी है कि ऑस्ट्रेलिया, चाइना और मलेशिया जैसे देशों में स्ट्रॉ के इस्तेमाल की अनुमति है और इंडस्ट्री के जानकारों का कहना है कि स्ट्रॉ पर बैन से उनकी सप्लाई पर काफ़ी ज़्यादा असर पड़ेगा और स्ट्रॉ का विकल्प यदि हम अपनाते हैं उससे कीमत बढ़ जाएगी, उनका बिजनेस जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होगा। तो कुल मिला के एक तरह से इसका जो इफेक्ट होने वाला है वो मैन्युफैक्चर से लेकर रिटेल मार्केट तक और आम आदमी तक होने वाला है। कुल मिलाकर ये बात जो है वो कही गई थी। और देखिए, सिंगल सरकार ने सिंगल यूज plastic का ये जो फैसला लिया है ये काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के लिया है, ऐसा भी कहा जा रहा है, और एकदम से ये फैसला जो है वो नहीं लिया गया है। अब ये भी जानना ज़रूरी है कि इस बैन, ये जो बैन लगने वाला है ये किस किस के ऊपर लगने वाला है। तो देखिए, C P C B, C P C B का फुल फॉर्म क्या है? Central pollution control board. इसकी स्थापना जो है वो हुई थी 1974 के अंदर। इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे न्यू दिल्ली के, और शिवदास मीना प्रेजेंट टाइम पे इसके चेयरपर्सन है। और ये इस्टेब्लिश किया गया था अंडर द वाटर एक्ट 1974 में। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है, अंडर द वाटर एक्ट 1974 इसकी स्थापना की गई थी। इसका पूरा नाम है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो अकॉर्डिंग टू CPCB यदि हम बात करें, जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसके मुताबिक 1 जुलाई से plastic स्टिक वाले ईयरबड और गुब्बारे पर लगने वाले, गुब्बारे में लगने वाले plastic स्टिक, उसके साथ साथ plastic के झंडे, कैंडी स्टिक, आइसक्रीम स्टिक, सजावट के काम आने वाले थर्माकोल आदि के इस्तेमाल की अनुमति नहीं होगी। और इसके साथ ही plastic कप, प्लेट, ग्लास, कांटा, चम्मच, चाकू, स्ट्रो ट्रे जैसी जो कटलरी आइटम है, मिठाई के डब्बों पर लगाई जाने वाली plastic, तो plastic या फिर plastic के निमंत्रण पत्र जो 100 माइक्रोन से कम मोटाई वाले पीवीसी बैनर है वो भी इस प्रतिबंध के दायरे में आने वाले हैं। तो बैन जो है वो काफ़ी बड़े स्तर पर लगाया जा रहा है, ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सिंगल यूज plastic के ऊपर। तो ये सब चीज़ें जो है बैन कर दी जाएगी। और CPCB ने सभी संभावित पक्षों को 30 जून तक अपना स्टॉक ख़त्म करने को कहा था, ताकि 1 जुलाई से पूरी तरीके से इनके ऊपर पाबंदी जो है वो लगाई जा सके। लेकिन इनका उल्लंघन करने वाले लोगों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की जाएगी, ऐसा भी इस नोटिफिकेशन में कहा गया है बिल्कुल डायरेक्टली। और उनमें उनके प्रोडक्ट को सीज करने तक की बात जो है वो कही गई है। और पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने पर जुर्माना लगाया जा सकता है और उत्पादन से जुड़ी इकाइयों को बंद किया जा सकता है। ये सब चीज़ें यहाँ पर मेंशन की कर दी गई है CPCB के द्वारा। और देखिए, सिंगल यूज plastic आसानी से नष्ट नहीं होता और इसे रिसाइकिल भी नहीं किया जा सकता, और इसके कण पानी में घुलकर नदियों और भूमि को प्रदूषित भी करते हैं, और इसके कारण जलीय जीवों को नुकसान होता है और नाले बंद हो जाते हैं। जलीय जीवों के पेट में बहुत सी प्रॉब्लम होती है और देखा जाए तो पूरा जो इकोसिस्टम है ओशियन का वो बिगड़ जाता है। और हमें इसी वजह से जो बीच होते हैं उनके ऊपर इतना plastic देखने को मिलता है, जिसमें सबसे ज़्यादा मात्रा single use plastic की होती है। तो दोनों पक्ष की बात जो है हमने आपको बताई है, आप फैसला लीजिए कि सरकार का ये जो फैसला है वो सही है या फिर नहीं है। अब एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको ये भी देना चाहूँगा कि all India scholarship test organise किया जा रहा है adda247 के द्वारा, तो यूपीएससी सीएससी 2023-2024 को टारगेट करते हुए, जहाँ पे प्राइस आपके सामने है, आपको काफ़ी अच्छे अच्छे जो जो कोर्सेज हैं वो मिलेंगे। आप रजिस्टर अभी कर सकते हैं, 18-19 जून को एक्टिव रहिएगा और उससे पहले रजिस्टर कर सकते हैं इस ऑल इंडिया स्कॉलरशिप टेस्ट को और अपनी स्कॉलरशिप जो है पर्टिकुलर वो गेन कर सकते हैं अपने प्रिपरेशन को आगे बढ़ाने के लिए। और साथ ही यूपीएससी सीएससी के लिए आप तैयारी करना चाहते हैं तो 2023-2024 को टारगेट करते हुए जो गुरुकुल बैच है वो लॉन्च कर दिया गया है, जिसमें आपको 900 घंटे की लाइव क्लासेस मिलेगी, प्री प्लस मेंस की पूरी तैयारी, जिसमें सीसेट भी इंक्लूड है और सिलेक्शन ओरिएंटेड अप्रोच के साथ में आपको पूरा जो एक लाइव क्लासेस का शेड्यूल है वो दिया जाएगा, जिससे आप अपने प्रिपरेशन को काफ़ी ज़्यादा बूस्टअप कर सकते हैं। और इस मिनिमल प्राइस में, इस प्राइस में आपको ऐसा कंटेंट और ऐसा कोर्स शायद ही कहीं देखने को मिले। आप ये कोड भी यूज़ कर सकते हैं, उसके साथ साथ आप इन नंबरों पर भी कॉल कर सकते हैं। शानदार जो कोर्स है वो आपके लिए बनाया गया है। उसके साथ साथ यदि आप स्टेट पीसीएस की तैयारी करना चाहते हो तो उसके लिए फिर चाहे वो यूपी पीसीएस हो, एमपी पीसीएस हो, एचपीएससी हो, हरियाणा पीसीएस हो, यूके पीसीएस हो, सभी के लिए कोर्सेज जो है वो लॉन्च हो चुके हैं। आप adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और यूपीएससी का जो वर्टिकल है उसमें आपको टेस्ट सीरीज, स्टेट पीसीएस के कोर्स, यूपीएससी के कोर्स सब कुछ देखने को मिलेंगे। तो उसके अलावा भी जो सेंट्रलाइज एग्जाम है ग्रेड बी ऑफिसर की, वो उनसे रिलेटेड जितनी भी एग्जाम है सभी के जो कोर्सेज हैं आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे, तो आप इनको भी एनरोल करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो खैर ये था इस वीडियो में, आपको जरूर कुछ जानने को मिला होगा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।